हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मस्त रहो, स्वस्थ रहो और पढ़ते रहो। The best way to predict free future is to create it. अपने कल की टेंशन में आज को बर्बाद करने से बेहतर है कि हम आज कुछ ऐसा करें जिससे आने वाला कल बेहतर हो जाए। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Mechanical Engineering से रिलेटेड PreviousYearQuestions बताने वाली हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, The gauge useful for checking the component dimension which lies within the permissible limit is correct option हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लिमिट गेज। गेज का यूज़ हम करते हैं कंपोनेंट की डायमेंशन को मेजर करने के लिए। Go and no go gauge के बारे में तो आपने पढ़ा होगा। Plug gauge, ring gauge, snap gauge and limit gauge, ये सब गेज के एग्जाम्पल हैं। The next question, question number second, the phenomena in which fluctuation of speed continuously when there is a small variation in load. Question आपसे क्या कह रहा है कि गवर्नर में जब लोड के वेरिएशन में थोड़ा सा भी स्मॉल चेंज भी आता है तो वहाँ पे क्या होता है, डिस्टेंस जो होती है ना वो लार्ज वेरिएशन शो करती है। और ये फिनोमिना क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, hunting. Hunting के केस में जो गवर्नर है वो टू एंड फ्रो मोशन करने लग जाता है। Then next question, question number third, which one of the following condition is not satisfied for saturated air. अब सैचुरेटेड एयर की कंडीशन में क्या होता है, D P T dew point temperature, D V D dry bulb temperature and W B T wet bulb temperature, ये सब इक्वल हो जाते हैं। ठीक है, उस समय क्या होगा, हंड्रेड परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है। क्वेश्चन आपसे कौन क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होती। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D, specific humidity is constant. Question number fourth, the maximum magnitude of the unbalanced force along the perpendicular to the line of stroke is termed as, correct option हो जाएगा option number A, hammer blow. Hammer blow की जो कंडीशंस होती है आपने लोकोमोटिव व्हीकल्स में देखा होगा, ट्रेन वगैरह में, वहाँ पे हैमर ब्लो सबसे ज़्यादा शो होता है। हैमर ब्लो की जो वैल्यू होती है अनबैलेंस फोर्स की, वो वैल्यू होती है V omega square into B. The next question, question number five, a steel workpiece is to be milled, material removal rate is 25 centimetre cube per minute, depth of cut and width of cut are 5 mm and 100 mm respectively. The rate of feed is, question में आपसे रेट ऑफ फीड की वैल्यू पूछी गई है। एम आर आर मतलब मटेरियल रिमूवल रेट की जो वैल्यू होती है F multiply with depth of cut multiply with width of cut होता है। ठीक है, सारी वैल्यूज हम लोग फॉर्मूले में पुट कर देंगे। एफ की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट हो जाएगी 50 M M per minute. Correct option हो जाएगा option number A. The next question, question number six, as per Kendall notation C represent. अब ये नोटेशंस आए कहाँ से? 1951 में केंडल ने कूनिंग मॉडल्स के लिए कुछ नोटेशंस दिए थे। वो नोटेशंस जो थे वो इस तरह थे, A oblique B A oblique C. अब यहाँ पे सी की वैल्यू पूछी गई है तो सी किसको रिप्रेजेंट करता था? करेक्ट ऑप्शन जो option number B, number of parallel servers. Question number seventh, which one of following statement is incorrect regarding reheating process in the turbine. अब टर्बाइन के रीहीटिंग प्रोसेस में क्या होता है, किसी भी टर्बाइन की जो मैक्सिमम टेम्परेचर वाली लिमिट होती है ना, वो एकदम लिमिटेड होती है, मतलब रेस्ट्रिक्टेड हो जाती है। क्यों? इससे ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर आप स्टीम का यूज़ करेंगे तो क्या है, टर्बाइन के मटेरियल को हार्म पहुंचेगा, वो वहाँ पे डिस्ट्रक्टिव होने की चांसेस होते हैं। इसलिए हम क्या करते हैं, टर्बाइन का जो मैक्सिमम टेम्परेचर है उसे लिमिट कर देते हैं। रीहीटिंग के केस में दो टाइप के टर्बाइन यूज़ करते हैं, high pressure turbine and low pressure turbine. High pressure turbine के एग्जिट से जो इतनी भी स्टीम लग आती है उसको दोबारा से रीहीट की जाता है और वो फिर से लो प्रेशर टर्बाइन में एक्सपेंड होती है। अब क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि दिए, दिए हुए स्टेटमेंट से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। रीहीटिंग के केस में क्या होता है कि थर्मल एफिशिएंसी डिक्रीज हो जाती है और जो नेट स्पेसिफिक वर्क आउटपुट है वो इंक्रीज होता है। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, it increase thermal efficiency. ये जो स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। The next question, question number 8, which law of thermodynamics can be termed as law of degradation of energy? Correct option हो जाएगा option number B, second law of thermodynamics. Second law of thermodynamics में आपने क्लोसियस स्टेटमेंट पढ़ा होगा। The next question, question number 9, in sand casting the following allowances is added to all linear dimension of casting. अब इन दिए हुए कौन दिए हुए अलाउंसेस में से ऐसा कौन सा अलाउंस है जो सारी लीनियर डायमेंशंस में फिट होता था? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, shrinkage allowances. The next question, question number tenth, which of the following is not a boiler mountings. अब जब हमने पावर प्लांट इंजीनियरिंग पढ़ते हैं तो बॉयलर के केस में दो टर्म आती है, boiler mountings and boiler accessories. जो माउंटिंग्स होती है वो इसेंशियल सेफ्टी डिवाइसेस होती हैं एंड जो एक्सेसरीज होती है वो बॉयलर की एफिशिएंसी को इंक्रीज करता है। यहाँ पे fusible plug, blow off cock and safety valve, ये तीनों बॉयलर माउंटिंग्स के एग्जाम्पल हैं। लेकिन economiser, reheater and super heater, ये तीनों बॉयलर एक्सेसरीज के एग्जाम्पल होंगे। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, economiser. Question number eleventh, two shaft, one hollow and the other solid make made of same material and having same outside diameter. The inner diameter of the hollow shaft is half the outside diameter. The ratio of torque that can be transmitted by these two shaft is. Question में आपको क्या गिवन है, दो शाफ्ट है, एक होलो है और एक सॉलिड है, दोनों के आउटसाइड डायमीटर सेम है, ठीक है। होलो के केस में जो इनसाइड डायमीटर है वो आउटसाइड डायमीटर का हाफ है। अगर मैं मान लूँ कि ना आउटसाइड डायमीटर कैपिटल डी होगा तो इनसाइड डायमीटर अगर मैं स्मॉल डी से नोटिफाई करूँ तो स्मॉल डी की वैल्यू क्या होगी, कैपिटल डी बाय टू। दोनों के टॉर्क को कंपेयर करना है तो हम लोग फॉर्मूले में पुट कर देंगे values, D four minus small D four upon में कैपिटल डी फोर। तो स्मॉल डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डी बाई टू पुट कर देंगे। यहाँ से दोनों के टॉर्क का जो कंपेरिजन होगा वो आएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D, fifteen by sixteen. Then next question, question number twelve, A solid circular shaft is subjected to bending moment of 3000 and a torsion of 10,000. The equivalent bending moment would be. अब आपसे क्या पूछा गया है, इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट। दो केस होते हैं यहाँ पे, इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट वाला भी, एक इक्विवेलेंट ट्विस्टिंग मोमेंट। अगर आपसे बेंडिंग मोमेंट पूछा गया तो उसकी वैल्यू जो, जो हो जाएगी हाफ एम प्लस में रूट में M square plus T square. M की वैल्यू गिवन है आपको 3000 एंड टी की वैल्यू आपको गिवन है 10,000। वैल्यूज पुट कर देंगे फॉर्मूले में, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D, 6720।
The next question, question number 13. The product of Grashof number and Prandtl number is termed as. अब ग्रेसॉफ नंबर क्या होता है? बॉयंसी और विस्कस फोर्स का रेशियो होता है। आपसे पूछा गया इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, Reynolds number. अब इन दोनों का प्रोडक्ट हम कहाँ यूज़ करते हैं? फ्री कन्वेक्शन के केस में। फोर्स कन्वेक्शन के केस में रेनॉल्ड्स नंबर और प्रांटल नंबर के प्रोडक्ट का यूज़ किया जाता है। Then next question, question number fourteen. A heat engine is provided with a heat input of 1800 kilojoule per minute and the output from the engine is 9 kilowatt. Thermal efficiency of the engine is, सबसे पहले तो इनकी यूनिट सेम करते हैं, यूनिट बैलेंस करते हैं। हीट इनपुट की जो यूनिट है वो किलोजूल पर मिनट में है, हमें इसे चेंज करना है किलोजूल पर सेकंड, मतलब किलोवाट में चेंज करना है। तो हम क्या करेंगे, मिनट को सेकंड में चेंज करने के लिए हम इसे 60 से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ से आ जाएगा 3 किलोवाट। आपसे पूछा गया है thermal efficiency of engine. Thermal efficiency क्या होती है? डब्लू अपॉन में क्यू, मतलब जो वर्क डन हुआ है अपॉन में हीट सप्लाई। वर्क डन आप कैसे निकालते हैं? Q output minus Q input. सारी जो वैल्यूज़ है वो हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे, 1 minus Q input upon output. तो थर्मल एफिशिएंसी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B, 30%। Then next question, question number 15। A hydraulic press has a ram of 30 centimetre diameter and plunger of 3 centimeter diameter. Find the weight lifted by the hydraulic press when the force applied at the plunger is 500 Newton. आपसे क्या पूछा गया क्वेश्चन में, हाइड्रोलिक प्रेस ने कितना वेट लिफ्ट किया उसकी अमाउंट पूछी गई है। हम क्या करेंगे, रैम में लगने वाले प्रेशर को प्लंजर में लगने वाले प्रेशर के इक्वल कर देंगे, मतलब पी रैम इक्वल हो जाएगा पी प्लंजर के। अब प्रेशर की वैल्यू क्या होती है, फोर्स पर यूनिट एरिया। दोनों का एरिया आपको गिवन है, मतलब दोनों के डायमेंशंस आपको गिवन है, सारी वैल्यूज पुट कर देंगे फॉर्मूले में। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, 50 kilo newton. Then next question, question number 16, a control chart that makes use of Poisson's distribution is, correct option हो जाएगा option number B, C chart. Question number 17, examples of metals that crystallize in BCC, FCC and close packed hexagonal structure respectively are. BCC की फुल फॉर्म क्या होती है? Body centred cubic structure. FCC की face centred cubic structure. Correct option हो जाएगा option number D, alpha iron, gamma iron and zinc. Question number 18, to achieve robust performance the objective functions must capture performance of, correct option हो जाएगा option number A, both control and noise factor. Question number 19, brazing is done with silver alloys with melting range of, correct option हो जाएगा option number B, 600 degree Celsius to 850 degree Celsius. Question number 20, G code are used for creating CNC programs to control CNC machines. G17 means to, हम लोग जब CNC programming language लिखते थे तो वहाँ पे जी कोड्स का यूज़ करते थे ज्योमेट्रिक पोजीशन देने के लिए। क्वेश्चन में आपसे पूछा गया जी सेवनटीन का क्या मीनिंग होगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B, selection of X Y planes. Question number 21, which one of the following milling operations is use to produce gears? Correct option हो जाएगा option number A, form filling, form milling. Then next question, question number 22, in an eutectic reactions Material science में चार तरह की रिएक्शंस आपने पढ़ी होगी, eutectic reaction, eutectoid reaction, peritectic reaction and peritectoid reaction. अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि यूटेक्टिक का क्या मीनिंग होगा। यूटेक्टिक का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, a solid solution solidifies at constant temperature to form two or more solid phases. ठीक है, अगर यूटेक्टॉइड की बात की जाती है तो इसमें क्या होता है कि एक सॉलिड से दो सॉलिड बनते हैं। Then next question, question number twenty third, dynamometer is use to find, correct option हो जाएगा option number A, torque at constant speed. Dynamometer के थ्रू हम पावर का मेजरमेंट करते हैं। Then next question, question number twenty four, Lewis number is defined as, correct option हो जाएगा option number D, the ratio of momentum diffusivity to mass diffusivity. अब अगर यहीं से हमसे पूछा जाता कि प्रांटल नंबर क्या डिफाइन करते हैं तो करेक्ट ऑप्शन हो जाता option number A, the ratio of momentum diffusivity to thermal diffusivity. The next question, question number twenty five, a fusion welding process in which the weld is affected by pouring superheated liquid around the parts to be united is known as, correct option हो जाएगा option number D, thermite welding. अब थर्मिट वेल्डिंग के केस में हम लोग फेरिक ऑक्साइड और एल्यूमिनियम का मिक्सचर यूज़ करते थे। इन दोनों की केमिकल रिएक्शन से हाई टेम्परेचर जनरेट होता है जिसके थ्रू वेल्डिंग की जाती है रेलवे ट्रैक्स की। अब कई बार क्वेश्चन में थर्मिट वेल्डिंग में फेरिक ऑक्साइड और एल्यूमिनियम का रेशियो पूछ लिया जाता है, तो वो रेशियो होता है three ratio one. Then next question, question number 26, 1 kilogram of carbon requires how many kilogram of oxygen for stoichiometric combustion? Correct option हो जाएगा option number C, eight by three. Then next question, question number 27, a clutch is operating under uniform wear, axial load of 500 Newton, friction coefficient of 0.3 and the mean radiation radius of contact surface is 0.1 meter. If the torque transmitted is 60 Newton meter, then the number of pairs to of the contact surfaces is. अब क्वेश्चन में आपको सारी वैल्यूज गिवन है। यूनिफॉर्म वियर थ्योरी का हम ओल्ड क्लचेस के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। टॉर्क की वैल्यू इस केस में क्या हो जाएगी, mu W R, R mean, ठीक है। अब आपसे पूछा गया कि नंबर ऑफ पेयर्स एन की वैल्यू क्या होगी, सारी वैल्यूज पुट कर दोगे, एन की वैल्यूज यहाँ से फाइंड आउट हो जाएगी। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B four. Then next question, question number twenty eight, turning tool for brass usually has, correct option हो जाएगा option number C, zero rake angle. Then next question, question number 29, in lathe back gears the following gear train is used, correct option हो जाएगा option number B, reverted gear train. Then next question, question number 30, dash is a dial type adjustable snap gauge used for external measurement, correct option हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पास मीटर। आज का last question, question number 31, which of the following material is not commonly hot rolled, correct option हो जाएगा option number D, titanium. Thank you guys for watching this video. Don't limit your challenges, challenge your limits. ये मत सोचो कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों लोग मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, या मेरे साथ सारे रिसोर्सेज क्यों नहीं है। किसी के पास भी फुल्ली रिसोर्सेज नहीं होते हैं। चैलेंज your limits, अपने कंफर्ट जोन से बाहर आके चीज़ें करने की कोशिश करो।